अनुपम अलोग किक अने अधा अपन वोय तो है सामने गड़े काभी ले थारीफ मन्थन 11 बैंटरा विरुद्धा श्री 11 चेम्बूर। मन्थन 11 बैंटरा विरुद्धा श्री 11 चेम्बूर के बीच मैच नमबर 12 प्रोलिंग कप सीजन वन प्रोलिंग कप मॉंबाई सीजन वन आप देख रहे हैं और आज के दिन का बहतरिन मैच इसने पहले हमने देखा था क्या धमाल किया था शाकिब ने क्या कमाल की बल्ले बाजी की और सबसे अच्छी बात बोली गोरे गाउ की टिम पहला मैच तो हार ही नहीं सकती तो यह confidence होना चाहिए संदीप जो confidence था शाकिब के बातों में सिर्फ बातों में ही नहीं तो बलकि उनके बल्ले बाजी में तो शुरुवात आकरमन की करते हुए स्ट्राइक में है गणेश पहली गेन और अउद्टी आफस्टा में इसे ड्राइव करना चाहते थे निकालना चाहते थे पॉइंट की और से पहला मैच जो खेला श्रेय अगोरे गाउने वरली के खिलाफ आसान नहीं था लेकिन शाकिब वहाँ पर डट कर खड़े थे निलेश की इस गेंद को निकाल दिया है बहुती खुबसूरती के साहत कर्म पर हो विश्वास और इश्वर पर हो आस्ता तो उल्जने कितनी भी हो आपको मिल ही जाता है रास्ता दो खिलाडियों को विभाजित करते वे रास्ता निकाल दिया गेंद चली गई सीमारेका के बाहर चार रन क्या बड़िया शॉट क्या बहतरिन टाइमिंग पूरी तरह से गेंद पर आए ताकत दिखा दी और गेंद को निखाला सफाई के साथ खेला हुआ ये शॉट गणिश के बल्ले से शुभारंब होता हुआ चौके के साथ गणिश और नौशाद ये दोनों पारी की शुरुवात करने के लिए आये है सलामी बल्ले बाज इस वक उठाना चाहते हैं गलत हो गए बहुत जल्दी खेल गए आप जाकर वहाँ पर मंगेश कहे रहें कि भाई इसी तरह से आपको गेंद बाजी करनी है खूश होगे चौका मारने के बाद फिर से उसी तरह से खेलने गए थे बैटर गणिश पहला विकेट यहाँ पर पहली सफल था यह गेंज जो के आफस्टम पर थी इसे ड्राइव करना चाहते थे और लॉफ्ट भी करना चाहते थे बल्ले को मोटा महिन सीरा लेकर गेंद चली गए विकेट कीपर मंगेश वैती के पास देखे अलग कैमेरे के साथ एक अलग एंगल में आपको दिखाया जा रहा है ने उनसे बाते की थी दोनों टीमों ने एक दूसरों के साथ बहुत सारा खेल खेला है समालो चनकक्ष में बिलकुल धाइनी और साई सुवरना साहब अपने टीम को आशिरवात देने के लिए बहुत सारा एक्सपिरियंस बहुत सारा अनुभव जिस तरह से प्रेशी अंकल साहब के टीशेट पर एक टैग लाइन है कि हम खिलाडियों को बनाते हैं साई सुवरना ने भी बहुत सारे खिलाडी बनाए है नीतिन जंगम एक इसा बैटर हमें मिला और फिर नीतिन जंगम के माध्यम से आज हम पूरी दुनिया में शिरेस कदम एक बहतरिन बैटर देख रहे है जो की चिनमय कदम के भाई है इस वक्त आज वो नहीं है वो सुरत में खेल रहे है चिनमय कदम खेलेंगे नए बैटर मैदान पर आये है रोहन सफलता अरजीत की है निलेश ने निलेश को कुछ तंत्र दिये है कुछ मंत्र दिये है यहाँ पर कप्तान मंगेश ने बिल्कुल पूरा सम्मान दिया यहाँ पर यह रन खत्रा हो सकता था लेकिन खत्रों के सवधागर है दोनों भी बैटर दोनों भी बल्लेबाद बहुत जल्दी आखों आखों में इशारा किया और देखते ही देखते रन को पुरा किया थोड़ी देर पहले जब संदिब तब उनकी यह टैग लाइन थी और उन्होंने बहुत अच्छा का कि क्रिकेट की परिभाषा में क्रिकेट की व्याख्या में आज हम इसे क्विक सिंगल कहते हैं लेकिन सबसे पहले हम इसे बहुत जल्दी चिकी रन्स कहते थे तो यह चिकी रन्स था बहुत रन्संक्या हो चुकी है पाच इस वक लोग फुल टॉस और इसे खेलना चाहाँ बैड बाउंस जो मिड़ॉफ में शेतरक शक्ते उसे नहीं रोक पाए लेकिन अब जाकर अच्छा बैक अप किया है और सिर्फ एक ही रन्स मिलेगा नौशाद, रोहन ये दोनों बैटर मैदान पर है छे ओवर्स का ये मैच है इसके बाद निश्ची तोर से संदिप जो अगला मैच होगा वो श्रेया इलेवन गोरेगा और इन दोनों टीमों के बीच जो विजेता टीम होगी उनके साथ होगा बहुत खूश है विपुल जी, प्रोलिंग कप मुंबई, सीजन वन छोटी गेंद और बड़ा धमाका यहाँ पर, गेंद को फेक दिया, गेंद चली गई, दूर गगन के च्छाओं में, छे रनों के गाओं में, सिक्सर रोहन, वेस्ट इंडीज के लिए हमने रोहन कनाही साब को देखा था, क्या बड़िया शॉट कहला दे के बैक फूट पर चलेगे, पूरी तरह से, गेंद को पढ़ लिया, और बहुत बहतरिन मिडलिंग करते वे, शानदार पूल कर दिया, और छे रन भी पाए है, रोहन न सुनिल गवासकर सहाब रोहन कनाही को बहुत पसंद करते थे, और यही वज़या है कि जब उन्हें पुत्र हुआ, तो उस सुपुत्र का नाम उन्हें रोहन रखा, रोहन गवासकर, तो रन संक्या हो चुकी है, बारा, एक विकेट खोया है, लेकिन बहुत जल्दी भूल ग रोहन की रन संक्या, साथ रन और आप नौशाद खेलेंगे, नौशाद ने अब तक बनाया एक, मन्थन इलेवन बैंडरा बना मश्री, इलेवन चेंबूर के बीच ये मैच चल रहा है, कल हमने अनिकेत को देखा था, क्या बड़िया बैटिंग कर रहे थे, बिल्कुल, अनिकेत के पास था, हिरे, गेंदबाज आये है, एक ही एंड से गेंदबाजी की जा रही है, देखिए आपको पीछे रंस नहीं मिल रहे है, लेकिन किसी की भी कोई भी तकरार नहीं है, जी हाँ कहा भी जाता है ना, किन्तू परंतू यदी अगर मगर काश नहीं करते, और क उचकर गुजरने वाले बहानों की तलाश नहीं करते, बस कोई बहाना नहीं, हमें जो भोगोलिक परिस्तिती मिली है, हमारे पास जो स्तर है, जो काबिलियत है, जो हूनर है, जो प्रतीबा है, उस स्तर पर जाकर खेलेंगे, बाए हथ के बले बाद, खेलने के लिए तयार ह वो है, नौशाद, हिरे की पहली गेन, बिलकुल हिरे की तरह, टपा खाने के बाद बाहार निकल रही थी, और इसे ड्राइव करना चाहते थे, विकेट की पर विकेट के काफी सटिक खड़े है, संभावितर स्टंपिंग की तलाश में, एक स्लिप, अमपायर के दहिनी बग कैच को लेने की कोशिश ही नहीं की गई, मन्जिल मिले ना मिले, यह तो मुकदर की बात है, आप कोशिश नहीं करोगे, यह बड़ी गलत बात है, यहाँ पर कैच लेने के लिए जाना चाहिए था, आप क्रिकेट खेल रहे हो, और आप कैच कहा पर ले रहे थे, वहाँ पर हास थी आपको डाइव करना चाहिए था देखिए बहुत बड़ी अस्वी छिट किया है शेत्रक्षक है मौजूद गलत हो गए आकाश में चली गई दूरी कमी रही गई उचाई ज्यादा रही और वहाँ पर एक आसान सा कैच ले लिया फिल्डर ने कोई गलती नहीं कही आउ तो जल्दी मन बना लिया था प्रिमेडिटेट शॉट खेलने की कोशिश की और देखे शेत्रक्षक क्या बड़िया कैच बहुत बहतरिन फिनिश किया सुन्दर कैच लिया शफल हुए फिर अपना एंगल बदला स्वीच इट की लेकिन यह आसान नहीं होता सबसे पहले हमन तो आप देख सकते हो डेवीड वार्नर है या फिर किसी को भी देख सकते हो देखे स्क्रीन पर आपको मंगेश दिख रहे हैं मंगेश के बल्ले से भी आपको देखने मिलेंगे कई सारे रिवर्स और स्वीच हीट तो यहाँ पर आउट हुए है नौशाद स्कोर है 14 दो वि योगेश वैद्य अपने टीम के लिए परफॉर्मंस करते थे उसी तरह से श्रेयस कदम चिनमय कदम बिल्कुल बैंडरा की आन बान शान है आज खेलना होगा अपने टीम के लिए बेहतरिन परफॉर्मंस करना होगा लेदर क्रिकेट में भी बहुत अच्छा नाम है चिनमय का पीछे है स्लिप में एक चोटी स्लिप जहाँ पर हम उसे फ्लाइंग स्लिप भी कहते है वहाँ पर मंगेश तयार है हीरे की ये गेंद बिल्कुल जड में ड्राइव करना चाहते थे बाल बाल वहाँ पर बज गए है बेहतरिन गेंद बाजी बहुत अच्छी गेंद बाजी हीरे की सबसेच उनकी जो स्टाइल है गेंद बाजी करने की वो देखिये क्या खुबसूरत है बहुत अच्छा एक रन ज़रूर मिलेगा जी हाँ शशी साटम सहाब जिन्होंने राहूल 11 के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मंस किया है एक रन मिला स्कोर पहुचा है सोल आरोनों पर दो विक्टो के नुकसान पर रन संक्या सोला स्कोर अच्छा है स्कोर बहुत ही अच्छा है फिल्डिंग में यहाँ पर बदलाओ किया जा रहा है चतुराई भरी गेंद बाजी थी बले बाज बिल्कुल नहीं समझ पाए अप राइट सिम और फिर देखे जो नकल बॉल होती है उस तरह से यह नकल बॉल की थी अंदर आई थी ओफ कटर थी नहीं समझ पाए गेंद विकेट की पर ने यहाँ पर रिजल्ट भी बागा निर्णे भी मागा नहीं ओवर समाप्त हो चुके है दो दो ओवर की समाप्ती पर संधिप स्कोर हो चुका है टीम का सोला अब लेली आहे आशा विल्याला आइदर विकेट सटी केल पाई जे किमा मग डॉट बॉल मेकानिजम्स आपनों पर ला पाई जे पन हीरे ने आशे कहीं एक्स्परिमेंट मदे गेला नाई तो त्याने एक विचार केला कि समोर जोगाई वलंद विचार करतो है त्याच्या दावान सा अले कुंसा वत होता ना जला पन मंटों की ब्रेक लाऊना किमा त्याच्या विल्याला जला पन मंटों गती रोदक टाकन रस्त्या मदे त्या पद्ध दिने गती रोदक निर्मान केले धीरे ने ते पुर्जा शटकान साथी फार उपियोगी यस्तील गेंदबाजी हीरे द्वारा अब नए गेंदबाज आये है एक तीसरा विकल्प यहाँ पर शुभम द्वारा शुभम की पहली गेंद बैक फूट पर चले गएए देखिए अब यहां पर जो क्रिकेट खेला जाल हा वीलकit संदीब कॉपीबुक शाहिली के साथ खेला जाराया मैं कहूंगा कि पुष्टक खोला मैं कहुनगा कि पुस्तक खोला जा रहा है। पूरी से गेंदे आ रही है तेज जतर्रार आपको रुखना पड़ता है बैक फूट पर जाना पड़ता है विकेट के आगे खेलना पड़ता है स्कोर हो चुका है 17 शुभम अपने अगली गेंद लेकर शुभम की इस गेंद को हवा में खेला है क्या बढ़िया शॉट गगन में खेला हवा में उड़ता जा रहा है मेरा हरा गोला मलमल का गेंद सी मारेका के बाहर सिक्सर चाबुक शॉट सबसे अच्छी बात क्या थी गजब का टाइमिंग और बेहतरिन पार घुटना टेक तमाशा देक रोहन बिलकुल फॉर्म में है मैन इन फॉर्म रोहन थोड़ हमने उन्हें कहा था कि इस मैदान पर आपको किस तरह से खेलना है अनीकेत ने जो पारी खेली है वो पारी आपको खेलना है रोहन खेल रहे है बड़िया खेल रहे है विश्वास के साथ खेल रहे है क्या आप बड़िया खेल रहे है देकि अपने बल्ले का छेरा खोला और क विकेट खोय है टीममें जरूर लेकिन कोई दबाव नहीं कोई प्रिशर है संधिप यह सरागरी वीटियो और जिस प्रकार की placement बल्ले बास की नज़र आ रही है ना आज कल IIT भी इतनी अच्छी placement नहीं देती जितनी बल्ले बास की placement नज़र आ रही है और देखिए इस बार भी रोहन ने उसी प्रकार से आगे जाकर यहाँ पर गेनबाद के रणनीती को पैचाना था कि यहाँ पर इन्वाइट किया है और उसी इन्वाइट इन्विटेशन को उन्होंने स्विका रहा और जो पूरा एक गाप नजर आ रहा है डीप स्क्वेरलेक और वाइडेश विड़ विकेट के बीच में उस गाप को डून रहे थे कि अगर वहाँ पर गेन गिरती है बाउंस हो जाती है तो निच्छी तुरूप से यह चार रन भी हो सकते है लेकिन यह चांस लेना चाहिए हमेशा और रोहन यही बता रहे है कि क्रिकेट इस गेम उप चांस उसी चांस को उन्होंने ले लिया अब स्कोर जा पोचा है दो विक जाता कि भारत हार जाएगी लेकिन कपिल देव थे कलम ने बात किती मन की और मनोबल की तो जो मनोबल कपिल देव ने अपने टीम के खिलाडियों को दिया था 87 रणों पर आउट कर दिया था पाकिस्तान को और मैच जीत लिया था जब आप पचास ओवस में 125 रण बनाते हो तो आपको शायद हारना ही हारना है अगर बात आपने कपिल देव तो 25 आकड़े से जुड़ी हुई एक बात ये भी है कि 25 जुन 1983 में भारत ने अपना पहला विश्वचेशक जीता था निशित तोर से वो कल मैंने कहा था आज यह मैंने दूसरा उधारन डिया है 25 1983 मैं मेरे जिन्दगी की 17 एप्रिल जो मेरी जनम दिवस है मेरा जनम दिवस है उसे भूल सकता हूँ 25 जुन 1983 को कभी नहीं सिक्सर सुप्रीमो यह जो बॉल है अब इस बॉल की बहुत सारी चर्चा हो रही है और जहां तक इस गेन के बारे में जो चर्चा हो रहे होनी भी चाहिए क्योंकि हम मानते थे इससे पहले हम हमेशा बाते करते थे कि बल्लेबाद आजकल हीरो हो रहे है बल्लेबाद इस प्रकार खेल रहे है इस प्रकार से वीडियो बना रहे है इस प्रकार से रेल बना रहे है लेकिन देखिए इस बार गजब की गेंथी जिस प्रकार से इन्होंने बल्लेबाद को इन्वाइट किया था एक 6 आया था इस ओर म लेकिन उसके बाद हर एक गेंद के उपर बल्लेबाद को जत्तो जहत करनी पड़ी है हर एक रन के लिए शिकस करना पड़ा है और अब केवल चार गेंदों में चारी रन आए है तीन ओर के समापती के बाद 27 रन आए है एक बहुत अच्छी बात है कि देखिए संदीप दो विकेट खोए है 27 रन बने है और अब जो प्रो लिंक ओवर आने वाला है यहां पर आपको 15 रन बनाने है तो कम से कम आपका जो टार्गेट होगा हो सबसे पहला 42 का होगा और 42 का होने के बाद आप उसमें 10 रन एड़ करो तो आपके 52 रन्स बनेंगे अब आपको किसी भी हालात में आपको क्या करना है एक टार्गेट पूरी तरह से आपको आखों के सामने रखना है और 15 रंज बनाने है आपके बस विकेट्स है तो आपको जाना है एक पर जाना है शिक्सर मारने है दो शिक्सर और एक चार रंजो हमारे भरत साहब है कॉमेंट खेल लगर मुझेट थे चकश्चला करता है ज़िए गुट्वास पंदर द्रा द्वा सिथा पाइट तुम्हां पाइटिंग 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 पॉँट पॉच्चला क्या गडि खने से करेफाने टा चो श्याम्दिस्दे खेल आतिंत कि फ्यारन चिह चल पाइटिं तो यहां पर कुछ देर के लिए खेल रुका हुआ है दो विक्टों के नुकसान पर स्कोर हो चुका है 27 मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि 27 मरतबा सचिन तेंदुलकर नर्वस 90 में आउट हुए थे और आपको पता दू कि इस मैदान पर आज ये दूसरा दिवस चल रहा है प्रोलिंक क्रिकेट टूर्नामेंट का बहुत बहतरिन टूर्नामेंट है स्टेशन क्रिकेट खेला जा रहा है पूरी तरह से मुंबई शहर में प्रोलिंक क्रिकेट टूर्नामेंट की चर्चा है सिद्धिविनाय कांजुर बनाम शिवनेरी माहिम कींग 11 और वेदान्त अंधेरी बनाम पूंबई किंग कांदेवली वरली 11 बनाम श्रेया गोरेगाउ और आवका ये दीन का चवता मैच जो चल रहा है मन्थन 11 बैंडरा श्री 11 चेंबूर इस मैच के बाद एक कौर्टर फाइनल फिर एक सेमी फाइनल और एक फाइनल ये देखे स्क्रीन पर योगेश वैद्य साहब पूरी तरह से किस तरह से आयोजन यशस्वी करना है सफल बनाना है ये जानते है योगेश वैद्य साहब बहुत सारा अनुभव है क्रिकेट का कई सारे मैदान पर क्रिकेट खेल चुके है पारी की शुरुवात कर चुके है और आज यहाँ पर इस शुरुआत याने कि इस मौसम की शुरुआत भी योगिश भाई नहीं किये है रिशी भाई ने किये है हमारे विपुल जी ने किये है और मदु भाई ने किये है दो विक्टों के नुकसान पर स्कोर है 27 यहाँ पर अगेंडस भी निसे खेला अगेंड को फेक दिया गेंड चली गई बिल्कुल यह मिसाइल है यह रॉकेट है छे रनों का पॉकेट है सिक्सर चीन मैने क्या बड़िया शॉट खेला है राहूल की पहली गेंड जो कि मिडल और आफस्टम पर थी शफल वे गेंड को आने दिया पढ़ लिया उंगलिया फेरी जरूरती राहूल ने स्लोर वन हो गई और उसे ताकत के साथ खेला और देखिए लगातर यह दूसरा सिक्सर भाई आपको जाना होगा गेंड को लाना होगा खबर चपवादो अकबार में पोस्टर लगवादो बाजार में यह सिक्सर है अब तक संदीब बारा रंस आये है इस ओर में याने कि हमारे भरत साहब जो कॉमेंटरी में कहते हैं कि आपको तीन गेंदे खेलनी हैं दो सिक्सर लगाने है और एक चौका तो अब तक दो सिक्सर तो आये है और एक चौका आना बाकी है और अगर वो चौका आता है तो हम निश्ची तोर से कहेंगे कि हमारे जो भरत बाई है समालो चक है वो बहुत अच्छा कहते हैं क्या कहोगे संदीब बाब जर या टिकाने माईदानाद इंप्लिमेंट केल गेला तो मला वाटे है पहिला शटक असेल जा शटका मदे पंदरा पेक्षा अधिक धावा ये तेल आनि प्रोलिंग शटक आत्ता परें तो गोलन दाजांचा बाजूने ये शिश भी जला हो था ते फोलन दाजांचा माच को देख रहे हैं खूश होंगे देखे कितनी सहस्ता के साथ यहाँ पर उन्होंने एक स्लॉक स्विप किया था फिल्डर वहाँ पर लगाया गया है शॉट स्क्वेर लेग पर रोका कोई रन लेने की वहाँ पर गुंजाईश नहीं थी और कोशिश भी नहीं की बैटर चिनमाई ने स्क्वेर लेग है डिप मिडविकेट है काउ कॉर्नर है और लॉंगान है चार खिलाडी हमें ऑन साइट पर देखने मिल रहे हैं और एक खिलाडी है जो 30 यार्ड सरकल में शुट और थोड़क्स मिडविकेट पोजिशन में खड़ा है बाईहत के गेंबाज औ और ये भी जाएगी सीमा रेका के बाहर आर पार बढ़िया सिक्सर ये रनों का शौवर है ये रनों का टौवर है जी हाँ ये चिनमाई की पावर है सिक्सर कदम कदम बढ़ाये जा खुशी के गित गाये जा ये जिन्दगी है कौम की तू कदम क्रिकेट पर लुटाये जा जिस बंदे में है दम वो है हमारा चिनमाई कदम बिल्कुल हवाए तुफान में बदल गई है बादल गरजने लगे है आस्मान फटने लगा है धरती कापने लगी है एक भूचाल सा आ गया है जी हाँ चिनमाई कदम डोल ताशा नगाडा लेकर बाजा बजा रहा है यह दूसरी टीम है जी हाँ मुझे प्राजक्ता देसा ही मैडम बता रही है कि यह दूसरी टीम है जिनोंने पंदरा रंस बनाए है और देखिए यह है सुजबुज वाली क्रिकेट गेन को आने भर दिया बस बल्ले का चेरा खोला और हलकी सी दिशादी नौन स्टाइक पर चले गए स्कोर हो चुका है 46 दस रंस एड़ भी करने है तो यहाँ पर 56 भी कहूंगा चिन मैं नव गेंदों में 22 सर्वोत कुरुष्टर रंसंक्या टुर्नामेंट की क्या है यह भी देखनी होगी और इंडिज्वल जो रंसंक्या है अनिकेत की वो भी देखनी होगी चिन म है 22 पर पहुचे यह पर जो गेंद बाजी की जा रही है 57 ओवर जैसे तैसे संधिप खत्म हुआ है बिलकुल चैन की सासली होगी गेंद बाजने 75 हमने कल देखे थे अब्युदैचा राजा किंग आफ अब्युदै काला चौकी जो अनिकेत की टीम थी और जो सरुवत्तम रनसंख्या थी वो भी अनिकेत की है 37 वीपुल पांडूलकर सहाब का यह सारा नजारा यह सारा कार्यक्राम यह सारा शो सिक्सर सुप्रिमो जीकियस ब्रोड कॉस्ट सॉलूशन प्रावेट लिमिटेड स्पोर्ट्स फ्लेक्स यह है देखे क्या बड़िया शॉट के ला है वहाँ पर फिल्डर जी नहीं बलकि डिकलरेशन जोन में चली गई है स्कोर हो चुका है 57 और अब एक जोड दो 58 देखिए यहां पर मंगेश्वाइती बैट को चलते चलते उनके पैर लगे लेकिन उन्होंने बैट को चुआ है यह हमारी संस्कृती है क्या कहों के संधीबाप या गुष्टीवर मला एक गुष्टा अड़ होते मंडे कि यूरात सिंग ने एक वड़ेला चुडून बाद जाले नंतर बैट अपटली होती ग्राउंड वरती आणि त्याचा नंतर तो ड्रेसिंग रूम में देगेला तेवस सचिन तेंडूल करने एक वाक्य सांगितला होता कि आज जे तू कही केलस न ते बरोबर नाई है आज जो भी तुने किया वो गलत है क्योंकि इसी बैट से तुमारे घर में रोटी आती है रफ्तार बरी गेंद और इसे खेलना चाहते थे बल्ले का मोटा महिन सिरा लेकर गेंद चली गई विकेट किपर के पास और रोहन आउच हुए यह तीसरा विकेट खोया है बैंडरा की टीम ने सफलतारजित की गेंद बाज ने देखिया बहुत बड़िया गेंद बिल्कुल काफी आगे की थी फुल पिछ टिलेवेरी थी और इसे ड्राइव करना चाहते थे अविद बॉडी काफी पीछे थे और अपना जो ट्रीगर मोमेंट हाओ वो भी ठीक नहीं रख पाए गुफ्रान देखे रोहन की प्रशंसा की जा रही है तालिया बजाए जा रहे है क्योंकि रोहन ने शुरुवात की थी एक चिंगारी रोहन के बल्ले से देखने मिली लेकिन जो आग लगाई है न वो है चिन्मे और चिन्मे सहाब अभी भी मैदान पर है पूरी तरह से बैंटरा का क्रिकेट आज अगर जिन्दा है तो निश्ची तोर से हमारे साई बाबा साई सुवर्ना और ये कदम बंदू यानि की श्रैस कदम और चिन्मे कदम नितिन्मे आई ये हलका खेला जरूर था जान बूचकर अपने स्ट्रोक के ताकत को कम किया वहाँ पर गुफरान ने स्ट्राइक पर आये है अब जाकर चिन्मे 59 क्या आज जो 75 का अकड़ा कल हमने देखा था प्रोलिंक टूर्नामेंट में आज देखेंगे इंटरनाशनल क्रिकेट में 69 मर्तबा मुथया मुर्ली दन है जो कि शुन्य पर आउट हुए है स्कोर हो चुका है 69 खेलने के लिए तैयार है चिन्म है 22 रंद पर खेल रहे है यहाँ पर फिर से एक बार डिप मिडवेकेट की दिशा पर प्रहार करना चाहते थे गेंद काफी नीची रही सब्मरीन डिलिवेरी अच्छी गेंद बाजी करते वे इस वक्त गेंद बाज निलेश निलेश ने पहला ओर किया था पहले ओर में एक चौका खाया था लेकिन उसके बाद भी उन्होंने बेहतरिन गेंद बाजी की थी एक सफलता भी अरजीत की थी गुफरान तयार है इस वक्त अलंग दे कारपेट खेला है गेंद आ रही है मिड़ाफ की तरफ एक रन जरूर मिलेगा स्कोर साथ सक्स्टी वन आज तक प्रो लिंक टुर्नामेंट में सिर्फ दो इटी में है जिन्होंने 15 रन्स पूरे किये है प्रो लिंक ओवर में और 10 रनों का बोनस भी प्राप्त किया है कल एक थी वो थी अनिकेत की ठीम और आज है चिनमाई की ठीम अब ये बहुत बड़ा स्कोर है 61 रनों की साजेदारी कल हमने पहले विकेट के लिए देखी थी अनिकेत और अधित्य के बिच तीन विक्टों के नुकसान पर यहाँ पर 61 रन है और अभी भी चिनमाई मैदान पर है निलेश की ये बाहर जाते वी गेंद को छेडखानी की करनी की कोशिश की थी गेंद शरारत करते वे बाहर निकली थोड़े से नाराज है लेकिन अब जाकर शैड़ो प्रैक्टिस कर रहें चिनमाई की जी हाँ ये शॉट गलत हुआ तो क्या हुआ अगला शॉट खेलूगा जिस तरह से उन्होंने जो गलोज पहना है और जो बैट लेकर खड़े है बिल्कुल जो बल्ला है वो गॉल्फ स्टिक की तरह लगती है जल्द से जल्द आपको आने वाले ओवर्स करने हैं ओवर्स कितने खत्म हुए है वो देखने होंगे पाच ओवर की समपती और स्कोर ह बनाया गया है देखें पानी मैदान पर जा रहा है जैसे जिसकी नियत होती है वैसे वो कहानी रखता है कुछ लोग परिंदों को बंदुक से मारते हैं तो कुछ लोग परिंदों के लिए पानी रखता है यहाँ पर पानी मैदान पर पहुंच चुका है जल जल है तो फिर क जल है और जल लेकर भाई साब जो गए है ना इस पेट पुजा को देखा है पांच ओवर की समापती और अब टार्गेट होगा ना वो 14 रनों का होगा क्योंकि 75 रन कल हमने देखे थे और आज इस ओवर में भी 15 रन आते हैं तो सर्वत्तम रन संक्या हम देखेंगे शुभम ग्यारा रन दे चुके है तयार है बैटर गुफरान गुफरान अपस्टम के बाहर की ये गेंजोकी खेला ये क्या है अब देखना होगा क्या इशारा आता है बहुत अच्छी फिल्डिंग रन लेनी की कोशिश की थी थोड़ी सी हद बलता और चिन में को आना होगा विल्ड़ी। प्रोलिंग स्पोर्ट्स के माध्यम से सीधा प्रसारण देखिए सचीन तेंदूलकर सहब इसे एक्षन में खड़े रहते हैं इंटरनाशनल क्रिकेट में हमने देखा है और यहाँ पर बिलकुल यह हमारे जिहाँ चिनमय सचीन तेंदूलकर कदम Confidence गजब का आत्मोईश्वास और संदीब जगे सहाब कहे रहें क्या हिरो दिख रहा है न भाई हिरो ही है कमाल का खेल खेला है महानता के आकाश को चूने वाला खेल आज हमने चिनमय कदम के बल्ले से देखा है चिनमय के साथ अभी भी मैदान पर गुफरान है और क्या फैसला आता है क्या आता है यहां पर फैसला आ चुका है और पैवलन की तरफ आ रहे है चिनमय ग्यारा गेंदो का सामना किया है और चिनमय कदम ने तेईस रन बनाए है बहुत अच्छी पारी अपने टीम के लिए खेली है और खास करके जो शॉट लगाए न वो ला जवाब थे क्या सिक्सर खेचे है चार विटों के नुकसान पर अब टीम की रनसंग क्या है 61 अब गए है अज्जू शुभम अपनी अगली गेंद लेकर शुभम की इस गेंद को बहुती खुपसुती के साथ खेल दिया है लॉंगाउन के दिशा पर शेतरक्षक वहाँ पर माउजूद है एक बड़िया क्रिकेट इस वक्त खेला जा रहा है सिंगल अब गुफरान तयार है गुफरान बैंडरा एरिया में काफी फेमस बहुत अच्छा खिचते हैं ठोकते हैं ये भी मैं कहूंगा ओओ ओओ ये यॉरकर लेवल की गेंद बहुत अंदर आई थी कुछ देर के लिए थी कि गेंद की स्पीड को कम किया गया ये भी स्ट्राटेजी होती है क्योंकि जिस तरह से चिन में ले में थे रिदम में थे आपको ले और रिदम तोड़ना है तो जो गेंद का स्पीड होता है न उससे भी आपको कम करना आना चाहिए ये स्ट्राटेजी होती है जो अपना ही गई फिर से एक बार ये मिडल और आफ स्टंपर की गेंद अंदर आई दी थी एक इंडी पर जिस गेंद को कहते है उस तरह से ही थी अलाकि पूरी तरह से बल्ले पर नहीं आई लाजवाब पारी खेल रहते लगातार गेंद को सिमारेका के बाहर फेक रहते और जितने भी दर्शक थे वो आनन से वीभोरो कर जूम रहते नाच रहते ये शौट अच्छा है कवर पर खिलाडी मौजूद है एक रन पुरा किया दूसरे के लिए आना चाहते है जब तक थ्रो आता है शायद ये दूसरा रन पुरा होगा देखना एंपायर क्या डिसीजन देते है इस वक्त हमारे दहीनी बगल में बिलकुल एक बहतरीन एंपायर महेश जी महजूद है तो दो रन पुरे हो चुके है 65 चार विक्तो के नुक्सान पर स्कोर हो चुका है 60 बैंडरा की टीम बहुत बढ़िया खेल रही है क्या मंगेश इस लक्ष को पुरा करेंगे एक अच्छा शॉट एक बढ़िया ओन ड्राइव एक पुरा किया दूसरे के लिए आना चाहते है जब तक थ्रो आता आई है दूसरा भी रन पुरा किया देखे अब यहाँ पर थ्रो स्टम पर जाकर लगा है क्या फैसला होगा रनिंग बिट्विन दे विकेट काम कर गया दोनों टीमों के लिए रनों का नाम कर दिया 67 67 एक बड़िया इनिंग हमने देखी है एक बहतरीन पारी हमने देखी है चिनमाई के दौरा श्री इलेवन पॉसस मंतन इलेवन अठारा रन बनाए है रोहन ने लेकिन तारिफ करनी होगी चिनमाई कदम की जिन्होंने ग्यारा गिंदो का सामना किया और तेईस रन बनाए है ये दो पारिया है जो कि एक रोहन की है और एक चिनमाई कदम की है और चिनमाई रनाउट हुए है निलेश को दो सफलता मिली है मंतन इलेवन वर्सेस श्री इलेवन पॉरलिंग कब दोहजार चोबीस का ये मैच दूसरा विकेट चवदा पर प्राप्त करने के बाद तीसरा विकेट लेने में बॉलर नाकामियाब रहे अठावन रन पर तीसरा विकेट खोया है जो विकेट से निलेश ने दो विकेट लिये सोला रन दिये लेकिन राहुल जोगाडिया काफी महेंगे रहे बीस रन एक ओर में बीस रन आये है और शुभम ने सत्रा दिये है हिरे जो की बहतरिन गेंद बाजी की सिर्फ तीन रन दिये उनको दूसरा ओर नहीं आया अब छटीस गेंदों में 68 रनों की जरुरत है मैच को जितने के लिए और कॉमेंटरी बॉक्स में है संदीप जगे तन्यवाद मौंटी सर पहले डवाचा खेल संपला और दूसरा डवाचा खेलाला सुद्रूवाद होते सामना जिंकने साथी अडुसस्ट धवापूर्ण कराया चात असा बनतात की मानसाला एखादी गुश्ट हाँ अमचे मेत्र अफ्रोज भाई मैदाना मदे उपस्ती जले लेत मी अफ्रोज भाई याना विननती करतो की आपण व्यास्पिट वरती होन स्थानपन वायचा है अप्रोज भाई याना विननती करतो की स्थेज वरती होन आपण स्थानपन वायचा है अप्रोज भाई आपण आला त्यापदल वेलकम आपला आणि विनननती करतो की चला आपण इथे यान व्यासपिट वरती सर्वा मंड़ी आपली वाड़ पाता है अलता बाई आटी काने उपस्ती तायाद विपुल पांडूल कर स्पर्देचे अर्थाताच आयो जग्या नादने तुम्चे समवेत अतिशे चांगले अर्थाताच आपले सर्वांचे सहकारी लाबले लाया अपना सर्वाना आमा सर्वाना आणे विशेष्धा ही स्पर्दा याशेषफी होनेये साथी प्रोलिंग्चे उमचे समपूण टीम संदीप कीर अणी तेन Choice समवेतमचे रुतुच आनी तयाजे सर्वा सहकारी विशेष्धा सर्वा कामेरामन मलवट्ट लंजब्रेक सुद्धा अजुनी गेतलाई नहीं तेनने बरवर रहने रुतुच पर्ण तरी सुद्धा दिवसबर आज परदेतला प्रतिक्षण तुमच्या परेंत पोचोने साथी ते कटी पद्धा आहेत अगधी सकाली आट वस्ता समना सुरू हो नार ये त्य मध्यन तरीचा काडा मधे एक वर्दमान पत्रा मधे चान एक लेक अला होता कि जर आटिफिशियल इंटेलिजेंस येते तर ते खेडा मधे कोण-कोण त्या पद्धतीने चमतकार गड़ोना रेत तर त्या विशेव विगवगळी अर्थातस मत असुशक्तिल पन येवड मत्र नकी है कि ही नबय दमाची अनि त्यात्स वड़ेला अने खर हुन्नरी जी मुला है ती एचा मधे एक विगळा अविश्कार गेहुन एता है त्यानना सुद्धा आपन सालिट कुरिया चला सलामीची जोडी मैधानत जाओ द्या सामना जिंकने साथी अडुसस्ट कि अवश्कता है अडुसस्ट दावांची अवश्कता अस्ताना जेला मॉंटी सरांचा भाशमादे मनाईचा जाला तर तुम्हीं नेमी मंटा की इट का जवाब पत्थर से देने की अबिलेटी रखनी चाहिए अनि ती अबिलेटी यावळेला मैधाना मदे काबिलियत ती काबिलियत जर मैधाना मदे दाको ले न तर ते फार मलावट्ट न अत्यावश्क अशा सरूपती गोश्ट असनार है ती यावळेला मंगेश्च प्रतम फलंदाजी करताना निर्दारीच सहा शटका मदे सदुसस्ट धावा उबारल्या अडुसस्ट धावांचे अर्थाताचा अडुसस्ट धावांचे अर्थाताच या स्पर्धेचे स्पॉंसर जन्ने अमाला इस पर्धा येशश्वी होना सटी सहकार येके लिले आएथ जीकेस ब्राडकास्स सुलूशन प्रावेट लिमिटेड जन्चे संपूर्ण टीम येले कित्ते एक वर्ष या शेत्रा मदे कारियर आथा है आने त्याल टैंचे शिया था अमी सुद्धा जोडले के लिले लो आहोत ही सुद्धा अमचा सटी एक आनन्दाची अणे अभिमानाची गोश्टा आहे ये त्या गळाद UPL उत्तराखन प्रीमियर लीग जीकेस ब्राडकास्ट इक्पिपमेंटस और इंजिनेरिंग सर्विस येंचा द्वारे अपलेला पाहला मिलना रहे या नंतर अर्थाताच अपनचा धाउसं के बाबत बोलो तो तो ना की अडूसस्ट धावाच चेस कराएचे आणि विशेष्टा श्री इलेवन चिम्बूर संगला सामनेला सुरुवात करा मी मगास पसुन दोन वेला अपलेला सांगितला तुमची वेल मगासित सुरु जलेली है दोन पंचे जाड़ीस वस्ताह सामना सुरु होतो है पंचानकडू निशारा यणार की सामना सुरु होतो है मंगेश वाइती स्ट्राइक एंडला सलामी विरें नात्याने पाहला मिलतो है आणि नौन स्ट्राइक एंडला नजबूल मंडल ये दोन अर्थात साथीदार फलंदाज मैदाना मदे सज्ज जलेद आणि पहील शडग योन सोनु या विलेला तैयार है अडू सश्ट धावांच आमचे सहकारी आणि गोरेगाउ गोरेगाउ मदेला एक नामांकित खायडू गांगुली या टोपन नावाने प्रसिद्धासलेले उमेश या टिकाने उपस्ती जलेद उमेश यान्च सुद्धामी मनपूर वक स्वागत करतो प्रोलिंग चा पर्वा पहिलया मदे प्रोलिंग कप चा निमेत्ताना या टिकाने आने एक मानिवर मंड़ी उपस्ती तो तै उलेदान अगडे जीते सुनू पहिला चिंडू कियो नाला आने त्या पहिला चिंडू वरती मोर लागली होती कि तो निर्दा वसेल मंगे श्वाइती कडे अफलातुन टाइमिंग है मंगे श्वाइती कडे अफलातुन अचा पद्धती चा टैलेंट है आता त्याच्या समवे टेंपरामेंट जर जोडल मंगे श्वाइती ने तर आज मंगे श्वाइती मैदाना मदे प्रभाव पाड़नार का पुल्टोस बनन खऴूं काललाग वाइडेश लोंगोफ शेद्रा मदे शेद्र रक्षक ताटिकाने उपस्ती दाहे आने त्या कारणास तो आपन बगितला मंडे डीप एक्स्ट्रा कवरला आरता तो शेद्र रक्षक होता तो जो परेंत त्या चेंडू परेंत पोचेल ए पुल्टोस बनन खऴूं काललाग वाइडेश लोंगोफ शेद्र रक्षक होता तो आपन बगितला मंडे शेद्र रक्षक होता तो पंचाननी इशारा केला कि वाइड आहे असले हाचा सिगनल अमचा परेंत पोचावला आने अमसे गुणलेक एक मिद्र मॉंटी सर दाव संक्याल एक स्कोरर यानने या टिकाने अपले खात्या मदे त्याची नोन सुद्धा केली पने एक गोश्ट मातर आवर जुने मॉंटी सर आपन पातो कि जिवो गोलंदाज अप्स्टम चा बाहर चीजी लाइन मैदाना मदे धुरून गोलंदाजी करतो है ते सुद्धा श कि तुम्ही त्या विभागा तुन केला त्या मोले सांगले चेरे सुद्धा अपलेला एक स्पर्दे चा माध्यमा तुन पाला मेटा है जानना अपला प्राविटने या मैदाना दाखोता है अब गया या ही वेलेला पड़ पातो है चेंडू चा टप्यमादे बदल केला हो मंगे शुवाइती लोंग ओन लोंग ओफ रिजन ला खड़ून काड़ू शकतो तर मग तेला ओर पी चेंडू नाइदे याचा किमा त्या चुवलेला तो फ्रेंट आप दो विकेड यानार नाई याची काल्टी याची बरोबर त्या पद्धती ने प्लानिंग केला जात अटाही अपन पातो ओर पिजबनुन खड़ूं काड़नाचा प्रहतना केला गेला ओता कवर चा शेत्र रक्षकाचा हाता दून हाचेंडू निसट तो आणि जवल जवल जीवन दान देला सरकस मोणू या ते मंगे शुवाइतीला मगाशी उधारन अपन एक दिला होताद आशा पद्धतीची मलावट्टाता अनेक उधारन अपलेला द्यावी लागतील की मगतो सामना बारत वेरुद्धो पाकिस्तान परदेतला असो कि महा दक्षिनापरिका अने अस्ट्रलियाचा असो हर्षल गिपने सोडलेला जेल अ अने मग त्याचा वर्थी टिपननी केलिया सेल्थी स्टीवो अने या सगला गोश्टी हो तस ताथ पन त्याचा पली कडे या पद्धतीला या खेलीला पुडे मंगेश कसा न्याई देनार ते सुद्धा तेवडच महतो अचा टरेल अपस्टम चा बाहेर नजमूलला मात्र ही लाइन गेऊ नालेला अहे गोलन्दाच सोनू तो प्रेद न करतो ही कि नजमूल जास्ती जास्त गरून अपस्टम चा बाहेर येल स्वता साथी जागा बन वेल अनि त्या वलेला तको कवर कि मा एक्स्ट्र कवर चा मधे खेलिना प्रहत्ना करेशा देक सेटर ने चरोगे खेले लाही अग्में और डिला से द्राद खेली अगेल जाओ, ही आर्थाथाथाच अपिक्षा सुद्धा येश्टी रक्षकाच्च सर्वांची जोदी, पहले शिटकाचा खेल संपलाई टीदे, पींक कलारचा पड़धा, मौला वट्टकोणी पगड़लाई पहलेश्टकाच खेल शंपलाई, पास्दावा दावफल का वर्थी लगले थडु सश्ट दावान उत्तर देता ना अपन नेमी मन्टो कि जिंकनेची मजा तेवा जेते जिवा सर्वजन तुमची हरनेची वाट पात असता आज कोण कोणाची हरनेची वाट पातो है ते यह दोनी संगातील खायडू ना माईती है गनेश देटे यह तो है देटे गोलंदाजीला यह तो है यह स्पर्देदिल सामना विरा साथी सुध्धा तैने पारितोशिक या ठीकाने जाहिर केलेला आणि या विलेला मात्रा गनेश देटेला बाक्फूट वरती जाहून मंगेश वाइती स्पेशल स्ट्रोक पाला मिलतो है यह पद्धतिने ज विरेंदर सेवा गाटवा हो आणि तैशान अंतर मंगेश वायती जाऊ तैचा सुबत जूटं आव यह थाँ तो चेंडू पॉइंट्च चा अणे कवर पॉइंट्च चा डोक्या ओरून तटा होतों, आसा फटका मंगेश वहीती जिवा जिवा खईटों आपन नेमी मन्तों, डोलायांस पारण फेट नर फटका होता, नौ धावा दाफल का ओरती, गणेश वर्शेस मंगेश, आता मातर जो कई आवास तुम्हाला मैधाना मदे आला होताना, तोच सर्वांचे अरधा छेर्या वरती सुद्धा सांगून जातों, कि हाफटका मंगेश ने खळायला हवा होता, त्याच बढ़ेला त्याच बढ़ेला त्याच गेतला नेमी तो योड मातर तेवडच खराय, नौधावा धाव फलकावर ती लागला, एक पुणांको दोन शटकांचा खेलच अंपला है, गणेश देटे कड़े अफलात्तुन असा अनुपव गेला, दोन तीन वर्शा मदे तेने अनेक स्परदांचा अगेतला है, आनि त्या अनुपव गणेश देटे गोलंदाची करतो है, पुन्ना एक दा फुलर लेंचा चेंडू, मंगेश वहिती सटे एक वेगला प्रकर्ची व्यूनेती बनावनाचा प्रहतना केला गेला, जर शौड अप लेंचेंडू टाकला तर मंगेश वहिती ते बनावतो है, अपले सटी जागा पनोतो है, अपन पाहला है, मग तोड़ा सा फुलर लेंचेंडू परन्तो तो दितकाच ओप्स्टम चा बाहेर, त्याचा रडार मदे द्यायचा नाई, असा केदाची तकाई वेगवेगले एक्स्पिरिमेंट करनाचा प्रहतना केला जातो है, आनि ती प्रहतना केले जान अनि गनेश देटे हाथ उन्चा उन्चा उन्चांगतो है, नजमुल्ला बाध होन परतुन जावला गेल पाविलन मदे, हाँ पहिला हाद्रा, पहिला धक्का अर्थात अज बसतो है, तो श्री इलेवन चिंबूर संगाला पहिला गेल नजमुल्ला, हेच कदाचित गनेश देटे मनत असावा, मंगेश वैदीने सुद्धाते पाहिला, कि इतको सोप नाई ये या मैदानावर्ती शटकार मारना, या मैदानावर्ती त्यला चटकार वसेल, जो परफेक्ट टाइमिंग सुद्धा करेल, आनि ती ता संगा अत्ता परेंत पोचला ये तो एक गड़ी बात दहा, या सामनेचा नाने फेकेचा कवल मंथा निलेवन बांदरा संगा ने जिंकला होता, पन हे विसरावला लागेल ना, कि तुम्हाला माक्चा चंडू अर्ती काई जाला, जसा काल मी मनालो तो दी ग्रेट सुनिल ग अवसकर मन्तात की, फर्गेटिंग इस एन आर्ट, आनि तुम्ही माक्चा सामनेच काई केले, माक्चा चिंडू अर्तुम्हा समवेत काई गड़लेला हे, कशा पद्धती ने काई जाला, ये तुम्हाला काई काई मदे पढ़ाईचे नाई हे, तर तुम्हाला कस करनार, या गिली एक दशक बर, या खेयाडूने अपला नाव, दबदबा, निर्मान केला, पणि त्याचा समवेत काई गड़लेला हे, तुम्ही किती दबदबा, निर्मान केलेला हे, या चा पलीकडे मुंबाई मदे क्रिकेट खेयला जाता, ते खडूस रुत्ती ने, आनि ही राहूल जोगाडी या पुडे सरसा होतो है, गनेश देटेने तेला अमंतरीत केले होता, डांसिंग डाउन दे विकेट आला होता, साधरा नसा वाटले होता कि हा चंडू राहूल सोडून देल, पाल, राहूल ने सुद्धा पायला कि चंडू वरती धावा येन महत वाचा जिते नो मैन लाण्ड होता, ते ठीकाणी तेने दोन धावा पूर्णा केले, या दोन धावेने धावसंक्या वड़ून पोसले थी, बारा परेंत, दोन शटकांचा खेल संपला, गनेश देटक महत वाचेट डरल, करने या शटका मदे तेला विकेट मिलाली, एकादे ओर म एकादी विकेट मिला उन, हे सुद्धा ते गोलन धाजाचा काउशल ले आसता, आणि गनेश ने ते परिपूर्ण पने या ठीकाणी मैदाना मदे दाखुन दिला, दोन शटकांचा खेल संपला, बारा दावा, प्रोलिंग शटका मदले अडवांटेज मड़ून मिलाले या दहा धावा, त्या कित्पत महत वाचे असना रहेत, हे या प्रश्नाचा उत्तर मला वाट कदाची तीसर शटक देल, पर अपन साउदाशे चाईज ले तुरू केली, साउदा चापन दा मिनिट दाले लिएत, यस, वेल, मला यस, परदेचा आयो जो किया नातने रुश साइज केलर जाइन नवीन गोलंदाज हर्श मैदानमदे, हर्श या शब्दाचा अर्त वो तो आनंद, अने जरतो आनंद दिने साटी मैदानमदे हर्श उतर लेला आहे, तर त्याला त्या प्रकारे गोलंदाजी करा विला, अने समुर मंगीश वाइती है, समुर राहूल जोगाडी है, ये द अने हर्श ये करतो है बागानम, का सुन्दर अक्षन है त्या फस्वी अक्षन है या अरताथ, आनि त्या फस्वी अक्षन मदे, त्याने मंगेश वाइती समुरे, कि वेगल चैलेंज निर्माण के ला, पहले दोन चिंडू वर्थी, मंगेश ला एका जागे वर्थी जुबत अस्तो, पड़ त्या फस्मंगेश चा समुर दबाव निर्माण केला, या हर्श ने, ही खर्यारताना मंटातना, या स्परदेची सुद्धा उलक है, मुंबई तले आसलेले गुणुवत्ती ची सुद्धा उलक है, आनि या गुणुवत्ती तुन, प्रतिवावान खेयाडू निर्माण होनार, या ची ही एक नविन कहाणी सुद्धा लेली जाते, तैची ही अपले आला, तैची ही कवतुग करावला गेल, पगा हर्श हा चंडु, आकुट अप्याचा आशा आशा वाटली होती राहूल जोगाडी याला, पड़ तो चंडु टपा गेतला हर्श ने खर्चे केला, हर्श उद्धा साधरना, जी कही अपली तैची आक्षन है, तैची आक्षन वर्थी या वेलेला, मैदाना मधे, एक वेगली जादू दाखोनायाचा प्रयात न करतो है, मंगेश ने फटका खेल आचेंडु, आर्था ता सीमार इशा गाटना रहे, पंचांचा इशारा यह तो है, मंगेश वाइधी साधी हा, प्रोलिंग शावकार, आखु टप्पेचा चेंडु, आने मंगेश वाइधी अशा प्रकार चा फटकेन साधी, आसूस लेला अस्तो, बरोबर मंगेश चा अर्था तैच या वेलेला, रडार मदे चेंडु आला आ सबने में गनाएधी, आसेूस लिखा तैच अर्था रडा पंचा और तैचर। पहले दोन शटका मदे आपले गोलंदाजाने साधरन बारा तेरा धावा करचे केले होते आणि मग जेवा अपन गोलंदाजीला आलो है तेवा आपले कड़ुन सुद्धा एकादा चौकार एकादा शटकार हा एणार चे पंट त्याचा पली कडे फलंदाजान वर्थी दवा आउ राईल इकाल जी तेने गेतले आता मात्र मंगेश वाहिती आपले बात ने धन का दाको दोए पन धितक चुत्तम शेद्र रक्षण पंचान चा इशारा मात्र ये तोई के हाँ चेंडू शटकार असलेजा आणि मंगेश वाहिती चा बात मधुन निगालेला हा दंडनी शटकार अप्स्टम चा बाहेर शफल होन खळूं काडला मंगेश वाहिती चा बरोबर बात चा पट्टा तालेला फटका होता आणि सीमा रेशे चा बाहेर जाऊन चेंडू अडवनेचा हा प्रहतना अर्था तच अस अफल टरला तो शेत्र रक्षण काचा मंगेश वाहिती ने अगदी आपन मतो बेंबी चा देठा पसुन या वढ़ेला थी ताकद माइदाना मदे दाकोली होती आणि त्याला माइदी होती होती है जा पद्दती ने तो माइदानात पाहतों चेंडू कड़े लास्ट मोमेंट परें ता येस 25 दावा 25 दावा दाव फलका वर्थी लागले तीन शटकां सा खेल संपला है आणि मागाता ते चमत करिक शटक प्रोलिंग शटक जा शटकां मदे एक तर तुम्ही घडू शकता कि माँ परस्तिती बिगड़ उस्तुद्दा शकता हे अरता फलन्दाजान साथी मनायेचा कि मागलन्दाजा साथी मनायेचा खेल अठरा चेंडू येन बाकी है जर 15 दावा बनावा और तर डाय्रेक 25 दावा तर माईनस सुद्दा हो नार श्रेश पवार गोलंदाजी लाये तुए, राहूल जोगडी या त्या समूरे, साउत्या शटका मदे, पहला चिंडु यावलेला श्रेश पवार चाटपा गेतलाना अंतर पंचानी अर्थाताचा हाथ फैलाउन इशारा सुद्धा केला, अमच्या धावसंक्या लेककान कामगेरी पार पाड़ता है, आणि मॉंटी सार आना या गोष्टीची आवड है, करण जीजी शेत्र आपलेला पूर परिपूरुन अपने न्याय देता हील, आशा प्रत्तिक शेत्रा मदे तरना काम करेला आवड था, आणि त्या मोले इथे जर दागारी कामी है, तो आणि एक्स्ट्रा ओर्डिनरी मदे काई फरकस्तो, तर हाजो वन पर्सेंट चा फरकस्तो नो तो फार महत वाचा, बगा, 28 ओन बूड, 28 दावा दाव फलका वर्ती जाले, तुम्ही वन पर्सेंट एक्स्ट्रा एफट्स है, दाखो लेज पाईजे, जीते एक दाव होती, तिते दुहेरीचा रूपांतर करा, जीते दोन दावा होतीया, ते अडवनेचा प्रहेद न करा, तिते एक चाली पाईजे, या वन पर्सेंट एफट्नेस तुम्ही रोज पुडे जातास, दानि ते सातत्य तुमचा मदे येतास्त, कांड जगा मदे ही यशी एक्मेव गो चेंडू जातो है, वाइडेश, मिडविकेट, सीमा रेशेवर, शेत्र रक्षकाचे हातात, फलंदाज बाद राहूल जोगाडी याने, आजोगाई फटका खेलला होता, आपन पाईला होता, की जवल्डोवलासा श्रेशला सुधा वाटला होता की चंडू ओर पीज गिलाए की काई, राहूल जोगाडी या तोड़ा हेलिकॉप्टर स्ट्रोक प्रमाने खेलाला गेला, बरात स्वेल हवेच सुधा होता, पन शेत्ररक्षकाचा काउतू करावला गेल, तेज्या जज्जमेंट चा अंटिसिपेशन सा काउतू करावला गेल, करन शेवट चा शाना परियंत, जरी सूर्य किरन डोल्या वरती एत असली, तरी सुधा ती नजर चेंडू वर्ची हटनार नाई, य अनि तो चेंडू का लियाला, तिते जेल टिपला गेला, आनि मघ फलंदाज बाद जाला, इथे आपन पातोई समीकरण असा जलेया था, दोन गड़ी बाद 28, तीन पुर्णां का तीन शटकाचा समापती नंतर, मैंडे अजुनेही सामना जिंकने साटी, आपन पातोई, अ समीकरण आण कें इंट्रेस्टिंग ओड़ा रहे, आणि तीन मघ बारा आलेया, तरी समीकरण इंट्रेस्टिंग ओड़ा रहे, त्या मोले फलंदाज जा बाजुने बोला, गुलंदाज जा बाजुने बोला, चला थोड़ा वेल क्रिकेट चा बाजुने बोलुया, जेवा मैदाना मदे अनोखे ट्विस्ट निर्माण जालेद तेवा मंगेशला साथ देने साथी नवीन फलंदाज मैदाना मदे आला है कलपेश कलपेश माहूलकर मैदाना मदे आला है जला अर्थाताच कड़क या नावने ओड़कला जाता कलपेश मावलकर गिली एक दशक जला या क्रिकेट चा माध्य मतुना पण ओलोक तो है आणि सातत्य कलपेश चा खेड़ी मदे सदैवर आलेला है तोच कलपेश मैधाना मदे आहे पर क्रिकेट चे पारामेटर्स थोड़े चेंड धले आणि त्याचा मोले तुम्हाला प्रत् चेंडुचा गती मदे बदल करतो दिशा मदे बदल करतो आणि आक्यूरसी वरून कधी चुकत नाई है त्या मोलो तीन पूर्णांक चार शटकांचा खेड़ संपला कि माँ याचे चार चेंडु जाले आणि चारस धावा करचे केला जे कलपेश समुरेक आउवा नासनार याही विलेला पन पादो ना यॉरकर लाइन गोलंदाजी करायेची कि मासमोर फलंदाजाला रूम द्यायेचा नाई एकेरीज धाव मेलना राये याची दक्षता गेतली श्रैयाशने आणि पाच चंडु मदे पक्त पास धावा करचे केला जोवेडवल आता हे स्मश्ट दाले कि श्री 11 चेम्बूर संगाला दाहा धावा माइनस सा प्रवास करावा लागेल तर सन्माना गडे अपन वालना रहत थोड़ा थांबो ते संदीपची जागे सर या एका चेंडु में तर आपन सन्माना गडे वालना रहत बगा कोणत्या ही खेलाद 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 खिशाद पईसे घ्योंद आवत नाई तर मना धेई आणी डोड़ाद स्वपने घ्योंद आवत आस्तो आज श्रेयश पवार सुद्धा त्याचा जुदार रहन है चाउत शटक त्याचा हाता मदे देना ताला आणी या चाउत शटका मदे त्याचा समूर दबा होता पड़ तो दबा वाला बढ़ी पड़ला नाई त्याने स्वपने टेवले होतो कि या शटका मदे 15 पेक्षा कमी धावा देयाचा प्रतिसपर्दी संगाला एक अनिकीन अवान जी आहे ते खड़तर कराईचा आणी त्याच प्रकारे आवान खड़तर होताना पाहला मदा चार शटका मदे 31 दावा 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 दावाला गणार एक वीस तरस सन्माना कडे वलते विशेश सन्मान याटिकने केला जाना रहे ट्रिस क्रिकेट अपडेटर कृष तांकि तो मज क्रिशना जी मिश्रा अपर वेला तवेल कालून याटिकन उपसी जालाथ अडिया स्परदेला सधिच बेड दिलित अबद अब दलापले मना पसुन मना पसुन आभार सवयत माच कड़े जाटिकर पुनिश्राइग आप अपड़ा एकना राथ संतिव जागे सराना ओल्यों मैदान मदे जीदे पहिले चिंडू अर्थी चावकार पायाला मेल तुए सामना मदे कलपेश अर्थात स्ट्राइक लापलेला पायाला मिलाला आणि त्याचा बाट मदू निगालेला हाँ एक सुन्दर फटक आणि जिवा बारा मदे सत्तिचाडिश्य अवश्यक्ता होती पहिले चिंडू अर्थी चावकार अले समीकर बदलना अक्रा चेंडू येन बाकी है सामना जिंकने साटी त्रेचाडिश धावांची अवश्यक्ता शटका दिल पूर्चा चेंडू सोनू चा जैने पहिले चटक टाकला होती त्याने एक शॉट मिड़ोंचा बरुबर मधे एक शेत्रक्षक तैनात केला गेला होत स्टामिना, स्पीड, स्ट्रेंद, स्किल, अनि एस पॉर स्पिरिट अनि त्या निशी तुम्हाला ते 5 एस सजोन तुम्हाला मैदाना मधे त्याचा एक मन्दतात ना कि पाट्स बोटो एक दर आणून तुम्हाला ती वज्रमूट तैयर करावी लागते तेवा विजय समी इपिया तो यावलेला मंगेश वईती ती वज्रमूट बनवनेचा प्रहतना गेला चिंडू सीमारेश्चा वाहर चावकार या चावकार ने समी करण बदले आथा मंगेश वईती चा बाट मधूना चावकार आला आणि ये दोन चावकार मला वटना कलपेश चा बाट मधूना आलेला चावकार आणि मंगेश वईती चा बाट मधूना चावकार या सटी असेल करण मैदानमदी इंट्री कोणाची जाली? वन अप दे लिजेंडरी ग्रेट प्लेयर शंतनु गायचोर यांची इंट्री जाली आणि लागोपाट अपलेला दोन चावकार पाला मिलाले करण जर मैदानमदी आशा सिंगल डबल चा खेलवाल लगला तर ते शंतनु गायचोर यांची कदी आवडनर नाई करण त्याननी चावकार अणि शटकार अची मैफील जमोले त्याननी गोरे गाउचा मैदानमदे आटाट ओर मदे शतक सुद्धा बनावलेला आहे आसे शंतनु गायचोर आहेद त्यानन मी अनेक वलेला शट वर सुद्धा मैदानमदे ख़िटाना पायला है आणि त्याचा ओरती तो आनने शतकार मार लेला है मंगेश वहिती चा बाट मदु निगलेला हाफ अटका मात्रफ वसला है आणि जंडू सराल शेत्र रक्षकाचे हाथ आथ वीशाओतो है बाध हुन परतो है मंगेश वैदी पावलन मदे यह वा संगाची दाउसंके है दोन गडिवाद तीस शंतनु गाईचोर येंच याडिकाने आपन आगमन होतो है तेनसा मनपूर्वक स्वागत करूया तैना धन्यवाद दिवी यह स्पर्दे चा नेमिताना प्रोलिंग कप यह स्पर्दे साड़े तैंची उपस्तिती आपना सर्वान साड़े नकीच आनंदाची गोश्टा है करण एका कालखंडा मदे असा मणूया कि जा कालखंडात मुंबई क्रिकेट चा एक दैदिप्यमान इथियास लीला गेलेला आहे आनि त्या कालखंडा चे हे सर्व साक्षिदारा मदेल एक महत्वाचा नाओ करण ते किमया गारा हेत तैनने खर्या आरतान अनेक मैदान गाजवली आनेक स्पर्धा जिंकला आनि त्या स्पर्धेचा माध्यमातों आनेक ख्याड़ू तैयर केले फलंदाजी गोलंदाजी आगाडया वर्ती शेंतनु गाईचोर यानना कदी ही ओन त्या ही सरुपाच्च उत्तर प्रतिस्पर्धी संगाला देता आलना है शेंतनु गाईचोर यानसे आटी कणी आगमन होतों प्रोलिंक कप्स पर्धेचा माध्यमातों आमी तैंस स्वागत करदो वल्तों मैदाना मदे जीते मंगेश वईती बाध हुन परतला है आने संगाची दावसंक्या मित्रन आपन पाढ़तों तीस दावन वर्धी याटी कणी अडक लेली पाहाला मेलटे करण मंगेश वईती बाभीस दावाद याने बनावले अपले संगा साड़ी तो बाध हुन परतला जाविलेला तैचा खेडी मदे तीन चाउकार जा समावेश होता आने एक शटकार सुद्दा होता फुल्टास दिला चेंडू परन्तु जाने उपूर्वक फुल्टास दिला समाणा मला जाईल कड आले-ाले नवीन फलंदा जाला सुद्दा पाविलन चा रस्ता दा कोला जातो है नवीन फलंदाज येतो ही काया आने परत जातो ही काया सुधीर बाव दोन परत्तों पाविलन मदे इंट्रेस्टिंग आसदे कि जिते चाउकर आला घापरून जायेचे नहीं किमा तेयाँ चुम्डर दाउन करायेचे नहीं तो जो हला आपण मणतो ने कि पास ड szczंन गढाई तो दे जो हैँआ अपन डेगल 12 Re Impf स्विकार कराएचा त्या पद्धतीने त्याला सामोर जायाचा आणि त्या गोलन्दाजा नेकेले सोनुचा कवतु कोईल कण पहले तीन चंडूत नौ आले नंतर त्याने फुर्चा दोन चंडूर वरती दोन विकेट प्राप्त केले आणि याता है ट्रिक चा उंबर ट्या प्रतीन वरती आला है आत अजुनी यास पर्देद है ट्रिक नावाला वरती नोंदो ली केले नहीं है प्रतीन पाठीमागे बस्वा विननती करतू पत्याचा पाठीमागे बस्वा त्या छोट्या मुला ला आपले कोणी प्रतिनेदी तेदे आसील तार जो पिंक कलर चास फुडे बस लेला मुलगा है तेला जार पटद्याचा पाठी मागे बसवा सोनुचा या शटका दिल आने अर्था या डावा दिल तेयाचा हा शिवट चा चिंडू असनार है तेयाचा प्रतिकार प्रतिकार केला जायले श्री इलेवन चिंबूर संगा कड़ून पण तो प्रतिकार केवल स्वपना मदे राईला असा मणा मटला दरती अतिश्योक्ती टरनार नाई करण जा प्रकारची गोलंदाजी अपलेला पाला मिलाली मन्तन इलेवन बांदरा संगाची फलंदाजी तर सदूस्ट धावा ठोखडारी फलंदाजी मिलाली करण क्रिकेट मदे अपन नेमी मन्टो नकी तुम्हें ओर पावर, ओर टेक आणी ओर कम करनेचा प्रहत न कराएचा आस्तो जे अर्थातस तत्वा टेनिस मदे सेरेना विलियम्स ने वा परला आणी मग क्रिकेट चा मैदाना मदे टेनिस क्रिकेट मदे अली कड़चा काडा मदे जिते कमी शटकांचे सामने आले, तिथे तुम्हें ला ते वापरावा लागता सहा चेंडु येन बाकी सामना जिंकने साडी 37 धावांचे आवश जकता आमी आमंतरीद करतो लीजेंडरी प्लेयर, ग्रेटेस्ट प्लेयर अर्थातस मुंबई क्रिकेट मदे अले महाराष्ट क्रिकेट मदले नवे, तर भारती ये टेनिस क्रिकेट जकता तिल सुवरन अक्षरा तिल नाओ, शंतनु गाईचोर येन आमंतरीद करतो कि आपन व्यासबिटावरती उन स्तानपन वायचा आहे, प्रोलिंक अपचा या स्पर्दे मदे आपन उपस्तीद जाला ये स्पर्देला शुबेच्चा दिना साथी आपन आटिकान आलाद, त्या बदल आपला मनपूर्वक धन्यवाद, आणि विननती असल कि आपन व्यासबिटावरती इस्तानपन वायचा आहे, गोरेगाउचा अनेक मैदान आवरती आपन आटाट शटकान मदे सुद्दा स उपस्ती जालेले है, त्यान्चा ही आमें मनपूर्वक स्वागत करतो, त्याना ही मनपूर्वक धन्यवाद देतो, ये स्पर्देचा निमित्ना उपस्ती जाले बदल, इथे आपन पाईला कलपेश थोड आउशिका आउईना, आगोदर विचार केला होता कि अपस्टम च नजर शिवटला हटा हुली, आणि मग येस्ट्या उध्वस्त दालेले सुद्धा आपन पाईले, चार चंडु येन बाकि ये सामना जिंकने सटी 36 दावांचे आउशकता है, पना आज गोलन दाजी चे सुद्धा मंतन 11 बांदरा संगाचे कहुतू कोईल, करेना, सोनु न अपन पातो है कि चार गोलन दाज वापन अनिवारी असना रहे, श्रेयस सुद्धा कहुतू कोईल, बगान श्रेयस पावर यावलेला गोलन दाजीला आला है, हाँ चंडु थोड यांशी ओर पिजबनु ख़़ूं काटने सा प्रहतना फलन दाजाने केला, मग बगितला कि अपलेला एक थोड़ी रिकामी जागा सुद्धा मेटे, स्क्वेर लेगला हाफटका खेला, अस वाटला कि या चंडु अर्दाज गोशित परिसारा जातो है की काई, पड़ तसका इगडला नाई, चार दावा जरूर मिलाला, तीन चंडु यान बाकि है, सामना जिंकने सा 32 धावां ची अवश्यक्ता है, पड़ जाचे काउतूग आपन करतो, तो ना कि मनता नेलेवान बांदरा संग, जो फलन दाजीला मैदाना तुतरला होता, पड़ श्रेश पावर चाहा चंडु थोड़ या उशिका होई ना, फलन दाजने स्वता साटी जागा बनावली होत जर आपन स्क्वेरलेग चा पट्या था फटका ओडला, तर धावा मिलना रहेत, गोशित परिशार आपसुन थोड़ आपला बरुबर वाइड कक्षा मदेहा अर्था चेंडु भिरकाउन द्यायेचा आए, और तीतुरस ते फटके खेले जाता है, पन जसा मनावल आगेल क यह यहनारे मूठे फटके अर्थाद विस्ता विस्ता दिवा जसा मूठा हो तो तशातला प्रकार असा वकी का है, करना ता पराभवाचा संपूर्ण पणे चाये खाली आलेला आहे, तो श्री एलेवन चेंबूर संग, मन्त निलेवन बांदरा संगा सोबत खेलता सतना, मन मुश्किल से मुश्किल परस्तिती असा निर्मान जाली होती, पड याच मैदाना मदे तेननी सदुसस्ट धावा जमोल्या, मन्त निलेवन बांदरा संगाने, आने प्रतिसपर्दी, श्री इलेवन चेंबूर संगाला, आपड पातो है, कि शेवट परेंत, तेनना 40 बात करून पावलेंचा रस्ता धागोला, मंगेश वैदीने प्रतिकर करनेचा प्रहतना जरूर केला, पर्ण तेला सुद्धा बात करून पावलेंचा रस्ता धागोने ताला, आने शर्तेशेवटी, याच मैदे विजे इहोतो है, मन्त निलेवन बांदरा संग, तेनस पूर्वक अभिनन दन, प्रोलिंग्स कप्चा निमेतना तैना मनपूर्वक शुबेच्चा पुडिल सामने साधी, और हाड लग्टु, श्री लेवन चिम्पूर, चला, लगेश नाने फिकी साधी आईचा, मन्त निलेवन बांदरा, संगाचा कनदरला मी विननती करतो की, लगेश टॉस साधी आईचा, आने, अलता बाई याना विननती करतो, गोरेगाव मदेल अर्था तच्छ क्रिकेट मदीला एक मोठा नाव, अलता बाई याँचा, शुबास्ते नाने फिकेचा कावल, श्री लेवन चेम्पूर, संगाचा कनदर, मन्तन निलेवन बांदरा, संगाचा कनदर याटी कनदर, उपस